एडिसीक शेत्र में विभिन विकास कायरेक्रोमों के वितरन को लेकर शांत्रिबजार अनुमंडल अंतरगत जोलाइबारी प्रखन के कलसी ग्राम केंडर में मंगलवार को तिप्रमौथा पार्टी और भाचपा के बीच जरब हो गई ग्याद हुआ है कि दोनों पक्षों के लोग घायल हुए हैं इस घटना के बारे में पूछे जाने पर तिप्रमौथा पार्टी के नयताओं ने कहा कि ADC क्षेत्र में तिप्रमोथा पार्टी की सरकार बनने के बाद से भाजपा समर्थित कायरेकर्ता विभिन विकास कायरों में बाधा डाल रहे हैं कल सी ADC गाउ में भाजपा समर्थित कायरेकर्ता पिछले कुछ दिनों से विभिन विकास कायरेकरमों में रेगा के काम में बाधा डाल रहे हैं। दिप्रमधानेताओ का आरोब है कि आज भी भाजबानेताओने विकास कायरेक्रम पर केंडिट कामों में बाधा डालने के लिए बाहर से लोगो कोल गी है उधर भाजबा के जुलाइबारी मंडल अधियक्ष अजे रियांग ने तिप्रमधा पार्टी के आरोबों को निराधार बताया उन्होंने कहा कलसी ADC गाउ में रेगा के काम से शुरू होकर भाजबा समर्थित कायरेकरताओं को विभिन विकास कायरेक्रमों से बाहर रखा जा रहा है आरोब है कि काम चाहने पर भाजबा के लोगों पर हमला किया जाता है दोनों पक्षों के हमले ने सभी इलाकों में तनावपून माहोल बना दिया है उधर दोनों पक्षों के बीज जरब को संभालने में बाइखोरा थाने के O.C. राजीव साहा और कॉनस्टेबल सिराज एममेद मौके पर घायल हो गए फिलहाल बाइखोरा प्राथमिक स्वास्थ केंडर में उन दोनों का इलाज चल रहा है घटना को नियंत्रित करने के लिए शांत्र बजार S.D.M. के नेत्रित्तों में CRPF जवानों को तेनाद किया गया है मताविक कारमी रूपर दा ठार शुरीलि या आतरा अक्रमुन कोर्चे उने मारा बहले चैस्ता बंके काने निजराग्बल है बाचीी यह से कारण उनारा बभीजन रोकम पर ए théorie हो रहे है ठाक लो में से अन्दर लोक हजन्या चैसरा grण कोरोच पाटिर काज्यक कोत्तारा एक इंची माने जागा सत्ते राजीनों अम्रा मोथा तता जही पाटी होग अम्रा गिन्तो उस्त्रिंग कोला पाटी के अम्रा फुनुरोको में जागा देवो ना इदे ही अमादर बद्धबुरिगो